अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वह ProgressiveResistanceTraining, जिसको हम PRE भी कहते हैं, PRE भी कहते हैं, progressive resistance exercise, strength training भी कहते हैं और Resistance training भी कहते हैं। इससे पहले मैंने रेजिस्टेंस एक्सरसाइज के बारे में एक वीडियो बनाई हुई है, उसका ऊपर आपको कार्ड में लिंक शो हो रहा होगा, आप वहाँ से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो हम इस लेक्चर में, इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि ProgressiveResistanceTraining होता क्या है। ठीक है, अब इसकी डेफिनेशन ये है, in this training participant exercise the muscle against the some time of resistance that is progressively increase as strength improve. इस ट्रेनिंग में क्या होता है कि हम पेशेंट जो होता है या पार्टिसिपेंट होता है वो क्या करता है कि अपने मसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है। कॉन्ट्रैक्ट कैसे करता है? वो किसी भी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के अगेंस्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है। एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जैसे कि वेट्स हो गए, डम्बल्स हो गए, बार्बल्स हो गए, या तो कोई इलास्टिक बैंड्स होगी, इवन के प्लास्टिक बॉटल्स हो गई, इनके थ्रू वो रेजिस्टेंस अप्लाई करता है और उसके अगेंस्ट उसके जो muscles होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और क्या करते हैं उन उस मसल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से उन muscles में strength इंक्रीज़ होती है। strength जब जैसे जैसे इम्प्रूव होती जाएगी वैसे वैसे उनकी रेजिस्टेंस जो है वो भी इंक्रीज़ होती रहेगी। फॉर एग्जांपल, जैसे कि अब मैं हूँ, जैसे अब मैंने टेन के जी का वेट उठाना है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगी, टेन के जी को वेट को उठाने के लिए मैं उसको उसके साथ थ्री टू फोर रेपिटेशंस कर सकती हूँ, ठीक है, मैक्सिमम मैं उसको फोर दफ़ा उठा सकती हूँ, ठीक है, उससे ज़्यादा मैं नहीं उठा सकती, ठीक है। अब क्या है कि यही इतनी मेरी strength है कि मैं उस टेन के जी को मैं फोर दफ़ा उठा सकती हूँ, ठीक है। अब मैं जैसे आहिस्ता आहिस्ता मैं उसको जैसे जैसे अपने मसल की एक्सरसाइज करती रहूँगी, उसके साथ मैं ट्रेनिंग करती रहूँगी, उसको लिफ्ट करती रहूँगी, जैसे जैसे हर हर दिन उसके साथ एक्सरसाइज करूँगी तो क्या होगा कि मेरी जो strength है वो इम्प्रूव होती जाएगी। जैसे जैसे मेरी strength इम्प्रूव होगी मैं अपने रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करूँगी। जैसे कि अब मैं टेन के साथ टेन के जी वेट के साथ मैं फाइव रिपीटिशन या फोर रिपीटिशंस कर रही थी, तो अब मैं क्या करूँगी, उसी टेन के जी के साथ मैं अब फाइव टू सिक्स रिपीटिशंस कर रही हूँ, क्योंकि इसका मतलब मेरी रिपीटिशंस इंक्रीज़ हो रही हैं, मैं आसानी से उस वेट को उठा सकती हूँ। तो अब मैं क्या करूँगी, मैं अपना वेट कर दूँगी इंक्रीज़, जो रेजिस्टेंस है उसको इंक्रीज़ कर दूँगी। अब मैं इलेवन के जी पे अपनी रेजिस्टेंस जो है वो वाला वेट उठाऊँगी, इलेवन के जी वाला, और उसके साथ मैं लिफ्टिंग करूँगी, ट्रेनिंग करूँगी। उस जब मैं उसको उसके साथ ट्रेन हो जाऊँगी, उस लिफ्ट के साथ ट्रेन हो जाऊँगी, उस वेट के साथ ट्रेन हो जाऊँगी, उसके बाद क्या होगा, मैं और ज़्यादा वेट रेजिस्टेंस इंक्रीज़ करूँगी और जैसे जैसे मैं रेजिस्टेंस इंक्रीज़ करती जाऊँगी वैसे वैसे मेरी strength भी इंप्रूव होती जाएगी। अब इसमें क्या है, common equipment use for PRT includes exercise machines. जैसे कि आपने जिम्स में देखा होगा कि बहुत सारी मशीन्स होती हैं, वहाँ पे जो आपने ट्रेनर्स देखे होंगे वो उन मशीन्स को यूज़ कर रहे होते हैं। फ्री वेट्स होते हैं, लाइक डम्बल्स होते हैं, कैटल बॉल्स होती हैं, बार्बल्स होते हैं, ठीक है, इलास्टिक बैंड्स होते हैं, जिनके आपने देखा होगा जिम में ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं और उन उनसे जो एथलीट्स या ट्रेनर्स होते हैं, बॉडी बिल्डर्स होते हैं, अपने आप को ट्रेनिंग दे रहे होते हैं ताकि उनकी स्ट्रेंथ इंक्रीज़ हो, ठीक है। अब हम देख लेते हैं थोड़ी सी इसके बारे में हिस्ट्री देख लेते हैं। The use of PRE was first describe by the de Lorme in 1945। मतलब कि जो PRE जो था वो फर्स्ट डिस्क्राइब वो था डी लॉम ने किया था और इसने ये कहा था कि आफ्टर इंजरी क्या होता है कि हमारे मसल्स जो होते हैं थोड़े वीक हो जाते हैं, उनमें स्ट्रेंथ कम हो जाती है, तो उस स्ट्रेंथ को वापस लाने के लिए हम ये वाली टेक्निक करते हैं, ठीक है। जब हम ये वाली टेक्निक करेंगे तो उनकी स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। पहली बात तो ये, दूसरी बात ये कि आपने बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स देखे होंगे, एथलीट्स देखे होंगे, ट्रेनर्स देखे होंगे, जिम में आप लोग जाते होंगे तो आपने देखा होगा वो वेट लिफ्टिंग कर रहे होते हैं, वेट उठा रहे होते हैं, डम्बल्स के साथ कर रहे होते हैं, बार्बल्स उठा रहे होते हैं, तो वो क्या कर रहे होते हैं, अपनी मसल्स में की स्ट्रेंथ इंक्रीज़ कर रहे होते हैं, अपने आप को ट्रेन कर रहे होते हैं, ठीक है। और हमने देखा होगा कि ओलंपिक्स में बहुत सारी जो स्पोर्ट्स हैं उसमें ये कंपटीशंस होते हैं कि कौन कितना वेट उठा सकता है, तो इसलिए उनको एक ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है कि वो उस वेट को, मैक्सिमम वेट को वो उठा सकें, ठीक है। एक तो ये PRE का बेनिफिट है कि आपकी स्ट्रेंथ इंक्रीज़ होगी और आपने बॉडी बिल्डर्स को भी करते देखा होगा। तीसरा ये है कि आपकी जो मसल्स हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं, आपके जो फॉलिंग के चांस या हार्ट डिजीज़, डायबिटीज़ के चांसेस बढ़ जाते हैं, रिस्क ज़्यादा हो जाते हैं। तो उसको ओवरकम करने के लिए, उस फॉलिंग को ओवरकम करने के लिए हमें ये strength training करनी चाहिए ताकि हमारे जो मसल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग रहें। तो हमें शुरू से ही strength training स्टार्ट कर देनी चाहिए क्योंकि it's good for the health. चलें अब हम टेक्निक्स देखते हैं कि इसकी टेक्निक क्या है, ठीक है। टेक्निक आप लोग को अगर ये टेक्निक समझ आ गई तो आप इसको अपने घर में भी कर सकते हो। तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको ये टेक्निक समझ आ जाए और आप इसको आराम से कर सको। आप कहीं जिम जा रहे हो तो वहाँ पर अगर कोई ट्रेनर नहीं है और आपके पास वहाँ पे वेट्स पड़े हैं तो आप उसको करना चाह रहे हो उसके साथ ट्रेनिंग, तो आप इस टेक्निक के साथ उस ट्रेनिंग कर सकते हो ताकि आपकी स्ट्रेंथ बिल्डअप हो। तो हम अब हम देख लेते हैं कि इसकी टेक्निक क्या है। टेक्निक में सबसे पहला पॉइंट है आर एम। आर एम को कहते हैं रिपीटिशन मैक्सिमम, ठीक है। Amount of the maximum weight that a person can possibly lift for one repetition. इसका मतलब है कि ये मैक्सिमम वेट जो एक पर्सन लिफ्ट कर सकता है for one repetition, for one time, ठीक है। एक दफ़ा जितना वो मैक्सिमम वेट लिफ्ट कर सकता है उसको हम कहते हैं one repetition maximum. For example अगर मैं फाइव के जी का वेट एक दफ़ा लिफ्ट कर सकती हूँ, दूसरी दफ़ा मैं नहीं कर पाऊँगी तो मेरा वो वन आर एम होगा, मतलब वन रिपीटिशन मैक्सिमम होगा। इसी तरह अगर मैं उस एट के जी का वेट है और अगर मैं उसको फाइव दफ़ा उसको लिफ्ट कर रही हूँ, सिक्स दफ़ा मैं नहीं कर पाऊँगी तो मेरी फाइव आर एम होगा, मतलब फाइव रिपीटिशन मैक्सिमम होगी, मैं फाइव दफ़ा उस वेट को लिफ्ट कर सकती हूँ। कितने वेट को? एट के जी वेट को मैं five R M R M तक लिफ्ट कर सकती हूँ, ठीक है। अब इसके लिए तीन स्कीम्स होती हैं, de Lorme and Watkins, Zonifex, Oxford technique, MacQueen, ठीक है। इन तो तीनों टेक्निक में से आप कोई भी टेक्निक फॉलो कर सकते हो।
जो कि आपके लिए आसान हो। अब हम देख लेते हैं डी लॉर्म्स एंड वाटिकन्स। इस टेक्निक में हम इस टेक्निक में होता क्या है तो हम वो देख लेते हैं। पहले हमारे पास कोई पेशेंट आया, पार्टिसिपेंट आया, तो हम उसको कहते हैं कि उसको डिफरेंट वेट्स देते हैं, ठीक है। Five K G, six K G, seven K G, eight K G, ten K G, eleven K G, twelve, ठीक है। अब सपोज मैंने उसको एट के जी दिया तो उसने फाइव सेवन टू एट कर ली रिपीटिशन उसके साथ। फिर मैंने उसको वेट बढ़ा दिया नाइन, उसने सिक्स रिपीटिशन कर ली। फिर मैंने जैसे जैसे वेट बढ़ाया उसकी रिपीटिशन कम होती गई। अब जैसे कि मैं फिफ्टीन रेपिटेशंस पे आ गई तो उस फिफ्टीन के जी पे आ गई तो उसने फिफ्टीन के जी मैंने वेट दिया, उसने उस फिफ्टीन के जी को वन दफ़ा उसने लिफ्ट किया, एक ही दफ़ा लिफ्ट किया तो उसका वो वन रिपीटिशन मैक्सिमम हो गया और उसने फिफ्टीन के जी वेट एक दफ़ा लिफ्ट किया तो वो उसकी स्ट्रेंथ हो गई कि वो इतना ही लिफ्ट कर सकता है। अब क्या हुआ कि हमने अब पेशेंट को अब हमने अब हमें पता चल गया कि फिफ्टीन के जी वेट उसके लिए मुश्किल है, वो एक से ज़्यादा दफ़ा नहीं उठा सकता, तो हमने वेट कम कर दिए। जब हमने वेट कम कर दिए तो हमने उसको वेट डिफरेंट वेट्स दिए, जिस वेट पे वो उसने टेन रिपीटिशंस कर ली। फॉर सपोज हमने थर्टीन वेट दिया, ट्वेल्व दिया, इलेवन दिया, टेन दिया, थर्टीन पे वो इलेवन ट्वेल्व रिपीटिशंस कर रहा था, ट्वेल्व पे इलेवन कर रहा था, टेन पे आके उसने टेन रिपीटिशंस की, टेन के जी हमने वेट दिया उसने तो उसके साथ टेन रिपीटिशंस कर ली, इसका मतलब उसकी टेन रेपिटेशन मैक्सिमम हुई उस वेट के साथ, ठीक है। अब उसने टेन के जी का जो वेट उसने लिफ्ट किया है, हमने उसका हाफ जो होता है उसका हाफ क्या होता है फाइव, जो फाइव के जी वेट है हमने उस पेशेंट को पहले सेट्स में वो देना है। सेट का मतलब ये जैसे कि अगर एक सेट में उसने टेन दफ़ा वो करनी है एक्सरसाइज, उसके बाद ब्रेक लेनी है, फिर दूसरे सेट में भी टेन दफ़ा करनी है, तो ये सेट्स होते हैं। पहले सेट्स में अगर जैसे फाइव दफ़ा किए, सेकंड दफ़ा सेकंड सेट्स में भी फाइव दफ़ा, ये डिफरेंट सेट्स होते हैं, ठीक है। इनके बीच में ब्रेक्स होती हैं, ठीक है। अब उसने क्या किया, मैंने आपको बताया कि टेन के जी जो उसका वेट था उसका जो हाफ है, ठीक है, मैं इधर लिख देती हूँ, टेन के जी जो टेन के जी, ठीक है, उसका हाफ क्या है फाइव, ठीक है, फाइव के जी। अब ये फाइव के जी उसने, हमने क्या कहा, उस फाइव के जी को हमने उस पेशेंट को दे दिया, ठीक है। हमने उस फाइव के जी के साथ उस पेशेंट से कहा कि हमने टेन दफ़ा लिफ्ट करना है, ठीक है। अब उसने फाइव के जी के साथ उसको टेन दफ़ा लिफ्ट किया वेट को। उसके बाद हमने सेकंड सेट में क्या करना है, उसी टेन के जी का जो थ्री बाय फोर्थ पार्ट होता है, थ्री बाय फोर्थ पार्ट जो होगा वो होगा सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। सेवन पॉइंट फाइव जो वेट है, के जी वेट जो होगा, ठीक है, अब हमने वो पेशेंट को देना है कि वो उसके साथ टेन रेपिटेशन करे, ठीक है, टेन दफ़ा उसको लेफ्ट करे। फिर हमने थर्ड सेट में क्या करना है कि वही टेन के जी उसको कहना है कि टेन के जी वेट ले उसके साथ टेन रेपिटेशंस करे, ठीक है। अब ये थ्री सेट्स हो गए। अब इन थ्री सेट्स में उसने थर्टी दफ़ा लेफ्ट किया है, लेकिन इन तीनों सेट्स में ब्रेक्स भी लेना ज़रूरी है, क्योंकि ब्रेक्स इसलिए लेना ज़रूरी है क्यों क्योंकि अब देखो हर हर जब आप कोई भी वेट उठाते हो, Resistance training करते हो, तो क्या होता है कि आपके जो muscles होते हैं उसके फाइबर्स होते हैं ब्रेक डाउन हो जाते हैं, ठीक है। ब्रेक जब ब्रेक डाउन होते हैं तो वो अपने आप को दोबारा से रीग्रोथ करते हैं और उधर न्यूट्रिएंट्स आते हैं, ब्लड आता है, ब्लड सप्लाई आता है, ऑक्सीजन आती है, तो वहाँ पे और सेल्स जो होते हैं वो रीग्रोथ करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल जब आप किसी को, आपने सुना होगा खून जब आप देते हो, ठीक है, तो आप क्या, आप, आपने सुना होगा कि जो खून देता है उसकी बॉडी में सेल्स बनना और नए सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो इसी तरह जैसे जैसे आपके मसल के फाइबर्स ब्रेक डाउन होंगे उस जगह और नए सेल्स आना शुरू हो जाएंगे, तो उसी को हम कहते हैं कि स्ट्रेंथ बिल्डअप हो रही है, नए सेल्स आ रहे हैं, वहाँ पे रीग्रोथ हो रही है, ठीक है। अब उस रीग्रोथ होने के लिए हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए, रिलैक्स, रिलैक्सिंग टाइम चाहिए, थोड़ी सी ब्रेक चाहिए, ताकि हमारे जो उस टाइम में जो ज्वाइंट ब्रेक डाउन हुए हैं वो रिपेयर हो सके, ठीक है। अब हमारे जो एक सेट में हमने अपने Resistance training कर ली, उसके बाद उसको रिपेयर करने के लिए हमें ब्रेक चाहिए, तो हम ब्रेक लेंगे। फिर दूसरे सेट्स में भी हमने ब्रेक डाउन किया, फिर हमें उसके बाद ब्रेक चाहिए ताकि वो रिपेयर, इस तरह थर्ड लिफ्ट के बाद तो हमें ब्रेक हमें मिली जाएगी, ठीक है। अब ये हमने थर्टी लिफ्ट्स की हैं, ठीक है, एक सेशन में थर्टी लिफ्ट्स की हैं। अब क्या होगा, फोर टाइम्स वीकली आपने करनी है, मैं हर वीक में चार दफ़ा आपने करनी है यही थर्टी लिफ्ट्स के। एक टाइम जब आपने की, वीक में एक दफ़ा की तो थर्टी लिफ्ट्स, सेकंड दफ़ा की तो थर्टी लिफ्ट्स, इस तरह आपने थर्टी थर्टी लिफ्ट्स करनी है। और फिर आपने progress to ten repetition maximum once weekly, और आपने टेन रेपिटेशन मैक्सिमम को प्रोग्रेस करना है। जैसे आप पहले टेन रेपिटेशन कर रहे थे तो आपकी प्रोग्रेस को देखते देखते आप इलेवन करने शुरू हो जाओगे, ट्वेल्व करने शुरू हो गए। जैसे जैसे आप प्रोग्रेस करोगे आपकी रेजिस्टेंस भी चेंज होगी। आप पहले टेन के जी उठा रहे थे तो आप नेक्स्ट वीक में आप ट्वेल्व के जी उठाओगे, थर्टीन के जी उठाओगे, तो आपकी प्रोग्रेस इस लिहाज से चेंज होती रहेगी। अब हम देख लेते हैं Oxford training में। Oxford training में भी हम इसी की एग्जांपल लेते हैं कि वो टेन के जी वेट के साथ टेन रिपीटिशंस कर रहा है, ठीक है। अब हमें ये बात पता चल गई। अब हमने उसको जो टेन के जी वेट है उसमें से हमने एक एक माइनस करते रहना है। जैसे कि अब टेन में से हम वन माइनस करेंगे तो नाइन के जी हमने उसको देना है, नाइन के जी देंगे, उसके कहें, उससे कहेंगे कि टेन दफ़ा लेफ्ट करो। इस तरह हम एट के जी देंगे, सेवन के जी देंगे, सिक्स के जी देंगे, five four three two one, इस तरह हम करते रहेंगे। जब हम वन पे पहुँचेंगे तो वन पे भी हमने उसको कहना है कि टेन लेफ्ट करें इसके साथ, ठीक है। और हर सेट्स के बाद हमने ब्रेक ज़रूरी देनी है। अब ये सारी जो लिफ्ट्स हैं ये ऐड करो तो हंड्रेड लिफ्ट्स बनती हैं, ठीक है। हंड्रेड लिफ्ट्स की हैं उसने एक सेशन में, और ये जो लिफ्ट्स हैं इसने फाइव टाइम्स वीकली करनी है, हर वीक में पाँच दफ़ा करनी है। पहले चार दफ़ा थी, ये पाँच दफ़ा है। और इसने प्रोग्रेस देखनी है टेन रिपीटिशन डेली, और डेली आपने अपनी रेजिस्टेंस जो है रिपीटिशन मैक्सिमम हो डेली चेक करनी है और अपना रेजिस्टेंस जो वेट है वो आपने चेंज करते रहना है। अब हम देख लेते हैं मैक क्वीन। मैक क्वीन में सिंपल सी ये है कि आपने वो टेन के जी वेट जिसके साथ आप टेन रिपीटिशन कर रहे थे उसी के साथ हमने टेन लिफ्ट करनी है, फिर दूसरे सेट्स में भी वही टेन के जी के साथ टेन लिफ्ट करनी है, फिर टेन के जी के साथ टेन लिफ्ट करनी है, टेन के जी के साथ टेन लिफ्ट करनी है। टोटल मिला के फोर्टी लिफ्ट्स हो गई, इसमें भी हर सेट में ब्रेक मिलेगी, ठीक है। फोर्टी लिफ्ट्स करनी है और थ्री टाइम्स वीकली करनी है, ठीक है। ये फोर टाइम्स थी, ये फाइव टाइम्स थी और ये थ्री टाइम्स वीकली है। आप क्या करना है, progress ten repetition every one two week two weeks, हर एक दो हफ्ते बाद आपने अपनी प्रोग्रेस चेंज चेक करनी है और आपका जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, रिपीटिशंस भी इंक्रीज़ हो जाएंगी, ठीक है। अब आप कहोगे कि तो टेन रिपीटिशन मैक्सिमम है। पहली बात तो ये कि आपको आपके पास कोई भी आ, घर में अगर आप करना चाहो तो आप वाटर बॉटल्स जो होती हैं या आप थैली में भर, भर लो, रेत भर लो, सैंड बैग्स ले सकते हो घर में। उस अगर आपके पास वेट्स नहीं है, डम्बल्स नहीं है, तो आप घर में इस तरह ये ट्रेनिंग कर सकते हो। दूसरी बात ये कि अगर आप जा रहे हो, जिम जा रहे हो और वहाँ पे जैसे कि वेट जो है वो कम पड़ा है, टेन नहीं है वहाँ पे, एट पड़ा हुआ है, ठीक है। अब एट के जी वेट पड़ा हुआ है, उसके साथ आप रिपीटिशंस कर रहे हो, फाइव या सिक्स रिपीटिशन, सिक्स रिपीटिशंस कर रहे हो उस एट के जी के साथ, ठीक है। अब एट के जी जो है वो आपका वेट हो गया और सिक्स आपने उसके साथ रिपीटिशंस की, तो एट के जी, ठीक है, एट के जी का हाफ क्या होगा, फोर, ठीक है। फोर आपने फर्स्ट लिफ्ट में फोर आपने सिक्स दफ़ा लिफ्ट करनी है, क्योंकि आप एट के जी को सिक्स दफ़ा लिफ्ट कर रहे हो। इस तरह फिर उसका थ्री बाय फोर पार्ट जो है उसको आपने सिक्स दफ़ा लिफ्ट करना है और फिर आपने जो एट के जी वेट है उसको सिक्स दफ़ा लिफ्ट करना है। इस तरह जो आप सिक्स सिक्स करोगे तो एटीन लिफ्ट हो जाएंगे, उस एटीन लिफ्ट्स को फिर आप फोर टाइम्स वीकली करोगे तो ये आपकी ट्रेनिंग का पूरे सेशन हो जाएगा। इसी तरह इसको भी उस लिहाज से चेंज कर सकते हो और इसको भी इस लिहाज से चेंज कर सकते हो, ठीक है। और दूसरी बात ये कि आपको सिर्फ वेट्स का पता हो कि आप कितना वेट उठा रहे हो, आपको पता हो कि आपका वाटर बॉटल का वेट कितना है और सैंड बैग यूज़ करो तो उसका वेट कितना है, डम्बल्स यूज़ करो तो उसका वेट कितना है, उसके साथ कितनी मैक्स रेपिटेशन मैक्सिमम करो, ये आपको पता हो। सिर्फ strength training में दो चीज़ें आपको पता हो तो आपकी ट्रेनिंग जो होती है वो आराम से हो जाती है। अगर आपको कोई भी इसमें से सवाल पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हैं। Thank you so much.